तो अलो दोस्तों कैसे हैं आप सबस्वास्त नमास दोगे तो एक और वीडियो आपके लिए क्या गए हैं आई पिल से पहले ठीक है जो कि आपको बताने वाले हैं ड्रीम एलेवेंट कैसे खेलें ड्रीम एलेवेंट खेलने का जो तरीका है यूट्यूब पे काफी सारे लोगोंने कई सारे टिप्स ट्रिक्स दिये हुए हैं लेकिन हमारा जो सारे आठ मिलियन व्योष गया हुआ है अब जाकर देख सकते हैं उस वीडियो को उस वीडियो को उठा के कई लोगों ने same to same चिप दिया है अपने चैनल पे और same to same मेरे description, title, tag सब कुछ लगा है हुआ क्यूँ क्यूंकि हमने सही चीज़े आपको दी हुई है और इस बार भी हम आपको सही चीज़े यहाँ पे देने वाले हैं जिससे आपके लिए आसान हो जाएगा GL win करना GL win करने के चांसे सापके काफी जादे बढ़ जाएंगे ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं dream 11 कैसे खेले dream 11 खेले का भी कोई तरीका होता है आप लोग क्या करते हैं dream 11 जब line up होती लाइनप के टाइम जो है आप क्या करते हैं टॉस होने के बाद line up होने के बाद जो है team बनाते हैं और team बनाने के बाद जो है आप invest करने के बाद आप सूसने लगते हैं कि भाई मेरा winning zone में भी रह जाता तो काफी अच्छा होता जितना invest करें वो भी वापस आ जाता ऐसे आप मनाने लगते हैं खुद से ठीक है तो उससे अच्छा है कि हम क्यों न अच्छा team बनाए और GL win करें और GL अगर नहीं भी win कर सकते हैं तो जितना invest करें उससे कुछ जादा हमारा amount वापस होके आए ठीक है तो इस तरह से तो सबसे पहले toss की बात करते हैं तो toss जो होता है toss होने के बाद आप क्या करते हैं team edit करते हैं team edit करने के बाद आप ऐसे team लगा के छोड़ देते हैं ठीक है बाद में आप पस्ताने लगते हैं या फिर winning john बे रहने के लिए भी सोचने लगते हैं तो भाई यहां पर आपको ध्यान देना होगा कि toss कौन win कर रहा है toss जो team win कर रही है उसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए और यह सभी को पता होता है अगर नहीं भी पता होता है न तो वो भी team अच्छा खासा बनाए लेते हैं बात करते हैं pitch report की कहां पर कौन से stadium में match खेले जा रहे हैं और यहां पर pitch जो है pitch behavior कैसा है यानि कि batting है, balling है, balance है baller को favor कर रही है अगर balance है तो baller को favor कर रही है ज़्यादा wicket गिर रहे है यहां पर score जो है कितना बनाए है आप यहां पर देख सकते हैं run ठीक है, इस pitch पर score कितना बनाए है highest score क्या है, lowest score क्या है वो चीजे अगर आप जान जाते है तो यहां पर जो है आप अच्छे खासे amount earn कर सकते हैं ठीक है, यहां पर dream 11 किसे खेले यह चीजे आपको काफी सारे लोग जो है, बताए होंगे इस तरीके से लेकिन यहां पर कुछ main चीजे जो आपको नहीं पता होगा, ठीक है तो team 1 और team 2 रहता है जैसे यहां पर मानले जो यह CSK है और यह Delhi है, डीशी है ठीक है, यह CSK और वो Delhi है, तो यह जो team A है team 1, team 2, तो इसमें से आप वो select करने होते है, टोटल 11 प्लियर दोनों से ही select करने होते है ठीक है, अब इसमें क्या करना होता है कि जैसे यहां पर 11 है यहां पर 11 है, दोनों की काफी जादा मुश्किल होता है कि 11 प्लियर हम कैसे select करें यहां पर एक team कैसे बनाए जो कि हमारा यहां पर 11 है यहां भी 11 है इस 22 में से हमें select करना 11 कैसे करें यह जो है यहां पर आप काफी confused हो जाते हैं और जो higher selection percentage हो रहे होते हैं उसको आप select कर लेते हैं बाद में क्या होता है कि आपने जितना invest करा है वो आपके या तो वापस आते ह है या फिर आप वहां से भी बाहर हो जाते हैं ठीक है आपका captain voice captain नहीं चलता है क्यों नहीं चलता है वो भी बात करेंगे चलिए ठीक है तो यहां पर जो है team 1 team 2 की बात किये ठीक है team 1 team 2 जैसे team 1 CS के है और team 2 DC है डली capital है तो यहां पर team 1 और team 2 से क्या करना है यहां पर आप देख सकते हैं देखो 7 और 4 की ratio में team 1 और team 2 से 7 और 4 साथ player आपको select करने किससे team 1 से CS के से यह जो है strong team है strong है ठीक न तो यहां से आपको select करने है 7 player और यहां से आपको select करने है कितने 4 player ठीक है तो यह हो गया आपके 11 player तो इस तरह से आपको यह 3 team बना लेने है three team, three team आपको यहाँ पे बनानी है ठीक है इस तरह से ये ratio में 7 और 4 की ratio में 3 team है बनानी है अब क्या गड़ना है कि इसका जो है Apposit करना है Delhi जो है Cumsure Team में CSK के पास तो यहाँ पे CSK से उठाना है 4 और Delhi से 7 सिर्फ उल्टा कर देना है बस ठीक है और इस उल्टे को आपको तीन टीम बना लेना है उल्टा करके रेशियो में और ये अगर आप तीन टीम बना लेते तो टोटल हो जाते हैं आपके तीन तीन छे टीम अगर आप छे टीम बना लेते छे टीम आपके लिए काफी है जी एल विन करने के लिए छे टीम काफी है और यहां पे जो है Captain Vice Captain कैसे बनाएंगे वो आपको बता देंगे ठीक है और किसको select करना है perfect Captain Vice Captain वही चलेगा कैसे पता करना है वो भी आपको बताएंगे तो यहां पे बने रही है हमारे साथ तो कुछ इस तरह से जो है आपको चैँमें बना लेनी है अगर आप चैँम बना लेते हैं तो आप जील अराम से विन कर सकते है ठेक है तो सलिए यहां पे जो है आपको best player select करना है best player कैसे select करेंगे तो यहां पे जो है विकेट कीपर आपको नजर आ रहा है तो जादा तो लोग क्या करता है यहां पे 95% वाले को select करते हैं आपको क्या करना है कि 75% वाले को select करना अब माल लिए यहां पर जो है 95% वाला अच्छा player है ये अच्छे खिलते हैं तो आप 3 team में 95% वाले को select कर ले अगर आप 2 भी team बना रहे हैं तो 2 team में, 1 team में आप रख सकते 95% वाले को और एक टीम में आप 75% वाले को जरूर से जरूर ले लेना ठीक है यह 75% वाला 110% अच्छा खेल के देगा आपको 95% वाले से अच्छा ठीक है इसको आप अपने टीम में रख सकते हैं लेकिन इसको आप अपने टीम में सेलेक्ट करना नहीं भूलेंगे यह आपको काफी 5% में जो सेलेक्ट हो रहा है उससे अच्छा ठीक है अब यहां पर बैटर की बात करते हैं तो बैटर में किसे सेलेक्ट करना है और कैसे सेलेक्ट करना है तो यहां पर तीन से चार प्लियर जो है आपको बैटर में सेलेक्ट करना है मनले जे हमने यहां पर एक सेलेक्ट करा अब यहाँ पर 3-4 player select करना है 3 या फिर 4 ठीक है 3 या 4 player आपको यहाँ पर select करना है तो किसको select करेंगे तो first जिसने toss win करा आपको पहले ही बताए कि toss की जान्करी होनी चाहिए तो जिसने toss win करा वहाँ से आपको 2 player उठा लेना है opener player को उठाना है ठीक है और एक या दो player आपको select करना है दूसरे team से जो कि balling first कर रहे है उससे आपको select करना है तो उसमें one down और second down में जो batting करेंगे यानि कि एक wicket गिरने के बाद जो batting करेंगे और दो wicket गिर जाने के बाद जो batting करेंगे उसको आपको select करना है दो प्लियर को यहाँ पे थीक है अपोजिट टीम से ठीक है तो कुछ इस करें के यहां पे तो किसको सलेट करना है तो यहाँ पे जो रह और सलेक्शन परसेंटेज जिसके हैं उसको आप आप घूरि कर लो अगर अगर आप पूरी detail वगेरा में नहीं जाते हो, तो अगर detail में जाते हो, तो यहां पे आपको देखना है, कि किसको balling मिल रहा है, और batting भी मिल रहा है, अप में. ठीक है? जैसे यहां पे 2-3 player हमने select करा. ठीक है? तो यहां पे T20 match होता है, ठीक है? T20 match IPL में होता है, आपको पत आवर मिल रहा है ठीक है तिन से चार आवर बॉलिंग मिल रहा है और बैटिंग भी अप में मिल रहा है यानि कि दोनों चीजे उसको अप में मिल रही है बॉलिंग भी मिल रही है तिन से चार और बैटिंग भी मिल रहा है आप में वन डाउन सेकेंड डाउन में यह अगर आ र तो एक जो है आपको सेलेक्ट करना है जिसको चारों वर मिल रहा हो और बैटिंग भी मिल रहा है और अगर तीन को सेलेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पी जो है दो प्लियर ऐसे सेलेक्ट करना है जिसको बॉलिंग और बैटिंग दुन भी मिल रहा है और एक प्लियर को सेलेक्ट ऐसे करना है जो प्लियर जो है नीव खिलने जा रहे है जिसको जो है इस टीम में पहली बार खिलाया जा रहा है आज की मैच में पहली बार खिलने वाले हैं लाइनप पे पहली बार दिया हुआ है उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है ठीक है जिसके सेलेक्शन परसेंटे फिर से यहां पर select करेंगे यानि कि अगर 3 से 4 balling में select करेंगे 3 से 4 की ratio यहां पर balling में select करेंगे तो balling में भी वही करेंगे 2 opener baller को select करेंगे अगर toss win करके जो batting आ रहा है batting के opposite जो balling first आ रहा है ठीक है तो उसके 2 baller को आपको यहां पर आपनर बॉलर को सेलेक्ट करना है ठीक है आपनर बॉलर को सेलेक्ट करना है दो बॉलर को और एक जो है की प्लियर आपको रखना है एक की प्लियर रखना है वो की प्लियर कौन होंगे तो वो जो है आपके बहुत अच्छे प्लियर फॉर्म में चल रहे है और आज वाले टीम म करना है लाइन अप में उसको दिया हुआ है निव प्लियर में ठीक है उसका जो है सटेशुल है पॉइंट जीरो है तो उसको आपको यहां पे सलेक्ट करना यहां पे आप देखते हैं heck उने बनाय है एक पाटरुन तो इस पाटर में आपको टीम बनानी ए तो यहां पे जो है विकेट कीपर हमने स्लक्ट करा अब यहां पर कितना परशंट तो जैसे बता है हमने 75 परशंट औरต नाइन्टी-फाइब परशंट में और यहाँ पर 4 batter हुमने दिया हुआ है यहाँ पर 4 batter दिया हुआ है, जिसको आपको select करना है, तो कैसे? तो यह जो है 2 opener करेंगे, ठीक है, opener और यह 2 जो है, 1 down है और 2nd down, यानिए कि यह जो है, यहां पे यह दो player को आपको select करना है कौन से player को जो one down के बाद batting करने आ रहे हैं और second down के बाद batting करने आ रहे हैं यह opposite team से होंगे ठीक है यह दो होंगे जो toss win करके batting करने आ रहे हैं वो हो जाएंगे दो opener batter और यह दो जो है one down और second down के player हो जाएंगे जो की हो जाएंगे दूसरे जो balling first करने आ रहे हैं वो जब chase करने उतरेंगे वहां से आपको one down और second down player को select करना है ठीक है अब यहां पे बात करते हैं all rounder की ठीक है तो all rounder में ये दो player को आपको select करना है कैसे तो ये दो player आपके हो जाते हैं जैसे यहां पे इनको 4 over में मिल रहा है अप में batting भी मिल रहा है अप में batting भी मिल रहा है ठीक है तो अप में batting भी मिल रहा है और 4 over भी मिल रहा है यानि कि अगर 2020 का match है तो यहां पे 4 over भी मिल रहा है 4 से 3 ठीक है और यहां पे ये अप में बैटिंग कर रहे हैं उपर में यानि कि one down third down के बाद जो है इसको बैटिंग मिल रहा है या फिर बोल सकते हैं ऐसे third number fourth number पर ये बैटिंग करने आ रहे हैं तो ये काफी अच्छा है इसको जो है आप select कर सकते हैं और rounder में ठीक है और इसके selection percentage जादे रहेंगे कोई दिक्कत नहीं आप select कर लो और ये जो player है ये आपके key player होंगे तो इसको आपको select करना है ये new player होंगे ठीक है new player होंगे line up में इसको आपको यही पर खेल करना है ये player को आपको select करना है जिसके percentage कम रहेंगे selection percentage point 0 रहेगा क्योंकि अभी तक match खेला नहीं है और पहली match खेलने जा रहा है lineup में इसको दिया हुआ है तो इसको आप select करेंगे यह आपको काफी अच्छा खासब यहाँ पे point देने वाला है अब बात करते हैं baller की तो baller जो है यहाँ पे तीन से पांच baller आप select करेंगे जिसमें से दो जो है आपके हो जाते हैं opener, baller, opener, baller जैसे opener batsman हो गया है वैसे opener, baller जो balling first करेंगे उसके हो जाएंगे ठीक है, opener, baller और एक आपका हो जाएगा वो key player, key baller ठीक है, जैसे यहाँ पे ये new जो है, आज की team में balling करेंगे, तो इसको जो है आप select करेंगे, तो ये जो है कुछ इस तरह से pattern बन जाता है अगर आप इसे pause करके देख लेंगे, तो आप जो है JL win करने के chances आपके 95% बढ़ जाता है, ठीक है 95% अगर आप इस तरह से team बनाते हैं, तो JL winning के chances आपको काफी बढ़ जाते हैं अगर इस तरह से team बनाते हैं, तो यहाँ पे अगर ये pitch अगर batting का है, तो 4 batsmen अगर आप select करेंगे, तो इस तरह से select करेंगे, अगर pitch balling का है, तो यहाँ पे जो है, आप 4 से 5 baller select करेंगे, और यहाँ पे 3 batter आप select करेंगे, ठीक है तो कुछ इस तरह से आपको team बनानी है, जो की pattern आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, कुछ इस तरह से आपको पूरा का पूरा team बना लेना है तभी आप dream 11 win कर पाएंगे, dream 11 के winning chances आपके बढ़ जाएंगे और dream 11 इसी तरह से आपको खेलना है dream 11 में ठीक है, तो dream 11 कैसे खेलें, यह आपको पता चल गिया होगा, dream 11 खेलना कैसे है, team कैसे बनानी है ठीक है, तो इस तरह से अगर आप team बनाते हैं, तो आपके chances काफी जादे हैं कि जो है आप GL win कर सकते हैं ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, अगर आपको अमारी वीडियो अच्छी लगी है तो please like, share और comment करें साथे साथ सब्सक्राइब करें आज के लिए बस इतना ही, जय ही, जय भारत